असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल लाइबा हेल्फ टिप्स फ्रेंड्स आज मैं बहुत एक्साइटिड हूँ क्योंकि आज मैं जो टॉपिक की बारे में बताऊंगी वो आपको 100% पाइदा भी देगा उसके साथ ही साथ आपको स्मार्ट भी बनाएगा मोटापिक की वज़ा से आप बहुत बोरे दिखते होंगे आज मैं फ्रेंड्स आपको प्रोसीजर के बारे में बताऊंगी आपको बताऊंगी कैसे आप अपने आपको स्मार्ट बना सकते हैं और इसकी साथ ही साथ आप अपने डाइट को मेंटेल कर सकते हैं अगर आप इस लिम स्मार्ट बनना चाते हैं तो ये वीडियो आपकी बरपूर मदद करीगी तो चलिए शुरू करते हैं पर इसके पहले प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लेजिए और बेल आइकन को दबाईए एवरी लिटिस ब्यूटी अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए आपने जापानी खावातीन को देखा होगा कि वो बिल्कुल मोटी नहीं होती और बहुत दूबली पतली नजर आती है ये बात रिकार्ट पर है कि शायद ही कोई जापानी लड़की ऐसी हो जो मोटी हो इसके इलावा ये बात भी हैरानकुन है कि दुनिया में सबसे लंबी उमर का रिकार्ट जो के 84 साल की ओसत उमर है वो भी जापानी लोगों के पास ही है हमेशा दूबला पतला रहना या लंबी उमर पाना उसके पीछे क्या आराज है आज मैं आपको बता देती हूँ उसकी सबसे एहम वज़ा ये है कि जापान में घरों के किचन में ऐसे कानी पीनी के अशिया नहीं रखी जाती जिनकी वज़ा से वज़न बढ़ता है साथ ही ऐसे काने काई जाते हैं और ऐसे मशरूब पीए जाते हैं जिनकी मदद से वज़न में कमी होती रहती है जापानी खावातीन के कानी की सबसे पसंदीदा अशिया में फल, मचली, सबज्या और ग्रीन टी शामिल है इन तमाम अशिया की हैरतंगेज खासियत ये है कि उनको खाने से ना सिर्फ वज़न कम होता है साथ ही उमर बढ़ने का अमल भी बहुत सुस्ट हो जाता है और इनसान जवान और शादाब नजर आने लगता है जापान के बारे में एक दिल्चस्प और हैरतंगेज बात आपको बताती हूँ कि जापानी दुन्या की कुल अबादी का सिर्फ दो फिसद है जब कि यहां की लोग दुन्या की कुल फिश का दस फिसद काते है वजन में कमी का एक एहम अंसर ये है कि जापानी बच्चों को बच्पन से ही इस बात की तर्बियत दी जाती है कि वो खाने को खूब चबा चबा कर काएं और तीजी से ना खाएं जापानी खाना इंतहाई असान और मिर्च मसालों से पाक होता है इन मिच मसालों की वज़ से वज़न में काफी इजाफा होता है इसके इलावा जापानी लोग अपने हर काने के साथ चावल जरूर काते हैं मीटा खाने में ये लोग बहुत सुस्त हैं और मीटा कम से कम इस्तिमाल करते हैं जापानी खवातीन वर्जिश भी रोजाना करती है पहाडों पर चड़ना और साइकलिंग करना उनका पसंदीदा मजगला है तो व्यूवर्स तैंक्स फार वाचिंग मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा मिलते हैं एक और नई वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज